अस्सलाम वालेकुम। तो बैंक रिकंसीलिएशन को आगे बढ़ाते हैं। पहले मैं कुछ बेसिक सी एग्जांपल्स लेता हूँ और आप लोगों को चीज़ें समझाता हूँ। एज्यूम कर लें कि साल के शुरू में मेरा जो ओपनिंग बैलेंस है, यानी कि बैलेंस ब्रॉड डाउन है, वो पाँच लाख रुपए है पहली जनवरी 2023 वाले दिन का। यानी कि मैं जब अपना बैंक का टी अकाउंट बना रहा हूँ तो डेबिट साइड पे लिखूंगा पहली जनवरी 2023 brought down, balance brought down पाँच लाख रुपए। बैंक स्टेटमेंट पर वो balance as a credit balance show हो रहा होगा, यानी कि बैंक स्टेटमेंट पर जो डेबिट, क्रेडिट और बैलेंस का कॉलम होगा उसमें पहली जनवरी वाले दिन लिखा हुआ आ रहा होगा ओपनिंग बैलेंस पाँच लाख रुपए क्रेडिट। अब लेट से मैंने किसी को कोई पेमेंट करनी है, मैंने किसी को कोई चेक दिया, मैंने अपनी चेक बुक से एक चेक का लीफलेट निकाला और उस पर लिखा तीन लाख रुपए और मिस्टर ए लिखा, मिस्टर बी लिखा, या मैंने किसी को पेमेंट करी और मैंने एक चेक बनाकर और एक बंदे को दे दिया। जब मैं किसी को पेमेंट करता हूँ, मिसाल के तौर पर मेरा कोई क्रेडिटर या सप्लायर था और उसको मैंने पेमेंट करी और मैंने चेक उसको दिया, तो मैंने डबल एंट्री पास करी होगी मिस्टर ए डेबिट और बैंक अकाउंट क्रेडिट और लेट से दो लाख रुपए की अमाउंट है, ठीक है जी। मैंने अपने टी अकाउंट में क्या किया होगा, मैंने अपने टी अकाउंट में जो कि ब्रॉड डाउन आ रहा था पाँच लाख का डेबिट साइड पर, क्रेडिट साइड पर अब मेंशन कर दिया होगा दो लाख रुपए और लिख दिया होगा मिस्टर ए। और मेरे हिसाब से मेरे हिसाब से मेरे हिसाब से पाँच लाख रुपए में से दो लाख रुपए माइनस होकर अब मेरा बैलेंस बच जाना चाहिए तीन लाख रुपए। अच्छा, लेट से ये जो मैंने डबल एंट्री पास करी, ये जो मैंने चेक अपने सप्लायर को दिया, वो मैंने पहली जनवरी को दिया। पहली जनवरी वाले दिन मैंने सप्लायर को चेक दे दिया, तो मैंने अपने अकाउंट्स में, मैंने अपने टी अकाउंट में ये ट्रांजैक्शन पहली जनवरी को रिकॉर्ड कर ली और मेरे हिसाब से मैंने ये देख लिया कि भाई पाँच लाख रुपए थे, उसमें से दो लाख का इसको चेक दे दिया, तो अब बैलेंस बच जाना चाहिए तीन लाख रुपए। अब जब मैं किसी को चेक देता हूँ तो ऐसा ज़रूरी नहीं है कि ये वो वो बंदा ये चेक उसी दिन लेकर जाए और उसी दिन मेरे बैंक से पैसे निकाल ले। यानी कि लेट से इस बंदे ने चेक रखा जेब में और ये कुछ टाइम के लिए चला गया घूमने फिरने, बीस दिन पच्चीस दिन बाद यह आया और पच्चीस जनवरी वाले दिन ये बैंक गया और बैंक अपने बैंक अकाउंट में मेरा चेक जमा करवाया। यानी कि अपने बैंक वाले को बोला कि ये चेक है, ये मुझे इस बंदे ने दिया है, इसके अकाउंट से दो लाख रुपए निकालो और मेरे अकाउंट में ऐड करो। अब ज़रा गौर से बात सुनिएगा। इसका मतलब ये हुआ कि जिस दिन मैं चेक किसी को देता हूँ और मेरे हिसाब से मैं अपने अकाउंट्स में अगर पाँच लाख के बैलेंस को दो लाख कम कर कर तीन लाख कर देता हूँ, उसी दिन उसी दिन मेरे बैंक का बैलेंस कम नहीं होता, बल्कि जिस दिन मेरे बैंक का बैलेंस कम हो उसमें कुछ टाइम पीरियड गुजर सकता है। हमारी एग्जाम्पल के हिसाब से हमने पहली जनवरी को डबल एंट्री पास कर ली थी, पहली जनवरी को हमने किसी को चेक दे दिया, लेकिन उसने बैंक से पैसे पहली जनवरी को नहीं निकाले। मिसाल के तौर पर उसने पच्चीस जनवरी को पैसे निकाले।
अब जब उसने 25 जनवरी को पैसे निकाले तो उसने 25 जनवरी को चेक दिया, मेरे अकाउंट से 25 जनवरी को पैसे माइनस हुए, तो मेरा जो बैंक स्टेटमेंट होगा जिसमें पहले 5 लाख का क्रेडिट बैलेंस आ रहा था, अब जब वो पैसे निकले होंगे मेरे अकाउंट से तो 25 जनवरी वाले दिन मिस्टर ए के नाम से 2 लाख रुपए डेबिट के कॉलम में नज़र आ रहे होंगे और मेरा बैलेंस जो है ना वो 3 लाख हुआ होगा क्रेडिट। तो यहाँ पर जो पहला पॉइंट मुझे आप लोगों को समझाना था वो ये था कि जिस दिन मैं किसी को चेक देता हूँ, जिस दिन मैं किसी को चेक देता हूँ उसी दिन वो पैसे मेरे अकाउंट से माइनस हो जाएं, ये बात ज़रूरी नहीं है। ठीक है जी। दूसरी चीज़, अगर हम एज्यूम करते हैं कि यही एक ट्रांजैक्शन थी जो पूरे जनवरी के महीने में हुई, तो जनवरी के आखिरी दिन अगर मैं अपना टी अकाउंट दिखाऊं तो टी अकाउंट का मेरे हिसाब से जो क्लोजिंग बैलेंस आ रहा होगा वो 3 लाख आ रहा होगा, जो अगले फरवरी का ब्रॉड डाउन आ रहा होगा वो 3 लाख ही आ रहा होगा। और अगर मैं अपना बैंक स्टेटमेंट देखूं तो उसका भी क्लोजिंग बैलेंस 3 लाख रुपए ही क्रेडिट आ रहा होगा। अलबत्ता फ़र्क सिर्फ इतना होगा कि एक एंट्री जो मैंने पहली जनवरी को रिकॉर्ड करी थी बैंक स्टेटमेंट में वो 25 जनवरी को नज़र आ रही होगी। अब इस एग्जाम्पल को थोड़ा सा चेंज करते हैं। लेट से लेट से मैंने अपने सप्लायर को 28 जनवरी वाले दिन चेक दिया। आप समझ रहे हैं बात को, मैंने अपने सप्लायर को 28 जनवरी वाले दिन चेक दिया। अब मैं अपना टी अकाउंट अगर देखता हूं तो पहली जनवरी वाले दिन ब्रॉड डाउन आ रहा होगा 5 लाख रुपए और 28 जनवरी वाले दिन मैंने mister A debit bank account credit किया होगा और अपने पास बैंक में एंट्री शो करी हुई होगी 28 जनवरी मिस्टर ए और क्रेडिट साइड पर 2 लाख रुपए लिखे होंगे और मेरा जो अकाउंट बना होगा, जो टी अकाउंट बना होगा, उसका जनवरी का क्लोजिंग 3 लाख आ रहा होगा। बैंक की तरफ बढ़ते हैं। लेट से उस बंदे ने मुझसे 28 जनवरी को चेक लिया, 4-5 दिन 6 दिन वो बैंक ही नहीं गया, वो फरवरी के महीने में बैंक गया, फैब में वो बैंक गया, फैब की 5 तारीख 7 तारीख 6 तारीख को वो बैंक गया। हर महीने के आखिर में अगर मेरी प्रेमिसेस पर, अगर मेरे बिजनेस ऑफिस पर बैंक स्टेटमेंट आता है तो जनवरी का क्लोजिंग बैलेंस बैंक के हिसाब से अभी भी 5 लाख होगा, इसलिए क्योंकि पहली जनवरी वाले दिन 5 लाख रुपए क्रेडिट पर थे, बैंक के हिसाब से जनवरी में कोई आया ही नहीं, किसी ने पैसे ही नहीं निकाले, तो बैंक के हिसाब से जनवरी का क्लोजिंग बैलेंस 5 लाख रुपए ही होगा, क्योंकि उस बंदे ने तो जनवरी में पैसे ही नहीं निकाले, वो तो गया ही फरवरी के महीने में है। तो अब ज़रा यहाँ पर एक बात तवज्जो से सुनिएगा कि अगर मैं जनवरी के आखिरी दिन अपना हिसाब किताब देखूंगा और उसको बैंक से कंपेयर करूंगा तो इन दोनों में डिफरेंस आ जाएगा। मेरे हिसाब से मेरे हिसाब से मैं ये कहूँगा कि जनवरी के आखिरी दिन मेरा जो बैंक बैलेंस है वो 3 लाख रुपए है।
जबकि जब बैंक से बैंक स्टेटमेंट को देखा जाएगा तो बैंक वाला ये कह रहा होगा कि आपका बैलेंस पाँच लाख रुपए है। इन दोनों में डिफरेंस आ जाएगा। अब क्या ये डिफरेंस ये शो करता है कि मैं गलत accounting कर रहा हूँ? क्या ये डिफरेंस ये शो करता है कि बैंक गलत accounting कर रहा है? नहीं, ऐसा नहीं है। हम दोनों सही accounting कर रहे हैं, फ़र्क सिर्फ एक टाइमिंग डिफरेंस का है। मैंने जिस दिन चेक इशू करा, मैंने जिस दिन चेक दिया, उस दिन मैंने उसको रिकॉर्ड कर लिया, इसलिए मेरा बैलेंस कम हो गया। बैंक भी उसको रिकॉर्ड करेगा, लेकिन जब वो बंदा फरवरी के महीने में जाएगा तब, और फरवरी के बैंक स्टेटमेंट में वो बात रिफ्लेक्ट हो रही होगी। ये जो डिफरेंस क्रिएट हो रहा है, जो क्लोजिंग डेट जनवरी का आखिरी दिन होगा, उस दिन के लिए हम कहेंगे कि ये एक अनप्रेजेंटेड चेक है और उसकी बैंक रिकंसीलिएशन स्टेटमेंट जो होगी वो कुछ इस तरह से नज़र आएगी कि हम लिखेंगे balance as per cash book या balance as per our own records तीन लाख रुपए, ऐड अनप्रेजेंटेड चेक दो लाख रुपए, balance as per bank statement पाँच लाख रुपए। यानी कि मेरा जो तीन लाख का बैलेंस आ रहा था, अगर उसमें वो दो लाख रुपए ऐड कर दिए जाएं जो अभी बैंक ने माइनस नहीं करे, तो हम बैंक वाले बैलेंस या पाँच लाख पर पहुंच जाएंगे। बैंक रिकंसिलिएशन स्टेटमेंट बनाने का दूसरा तरीका यह है कि हम balance as per bank statement से स्टार्ट करें। हम लिखें balance as per bank statement पाँच लाख रुपए, लेस अनप्रेजेंटेड चेक दो लाख रुपए, balance as per cash book या balance as per my records तीन लाख रुपए। यानी कि हम ये शो करते हैं कि जनाब बैंक का जो बैलेंस है उसमें से अगर ये दो लाख रुपए भी माइनस हो जाते तो हम तीन लाख पर ही आ जाते। तो कहने का मकसद ये था कि अनप्रेजेंटेड cheques वो होते हैं जो मैंने इशू कर दिए हैं, मैंने माइनस कर दिए हैं, मैंने रिकॉर्ड कर दिए हैं, अलबत्ता वो बंदा बैंक ही नहीं गया और इसीलिए बैंक में वो बैंक स्टेटमेंट में रिफ्लेक्ट नहीं हो रहे हैं और इसकी वजह से मेरे और बैंक के बैलेंस में डिफरेंस आ सकता है। बहरहाल अगले महीने ये डिफरेंस ख़त्म हो जाएगा जैसे ही वो बंदा बैंक से पैसे निकाल लेगा। उम्मीद है कि इस वीडियो में आपको अनप्रेजेंटेड cheques समझ आए होंगे। नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चीज़ को डिस्कस करेंगे।